नमस्कार प्यारे बच्चों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो आज की हमारी अगली Worksheet Worksheet नंबर 121 यानी कि 121 आ चुकी है हमारे सामने। ये वाली Worksheet Mathematics की Worksheet होने वाली है। चलिए देखते हैं आज की Worksheet में हमें कुछ नया देखने को मिल रहा है। एक बार जल्दी से देख लेते हैं आज की Worksheet में हमें क्या है। यहाँ कुछ कोण डिग्री घड़ी है और यहाँ हम कोण डिग्री घड़ी देख सकते हैं। और फिर यहाँ अगर हमारे पास प्रोटेक्टर नहीं है तो कोण डिग्री को कैसे बनाना है यहाँ पे नीचे हमें बताया हुआ है। चलिए देख लेते हैं कि हम कोण डिग्री घड़ी से क्या समझते हैं, कोण डिग्री घड़ी को कैसे इस्तेमाल किया जाता है। क्या आप जानते हैं कि हम कोण को माप भी सकते हैं? यानी कि हमने जो पहले वीडियोस में देखा है, पहली Worksheet में हमने किया है, ये कोण होता है, समकोण होता है एल शेप वाला, उससे ज़्यादा कोण होता है, अधिक कोण हो जाता है। तो यहाँ पे हमें कौन कौन सा कोण बड़ा है अभी यहाँ पे पता नहीं लग रहा है, तो अगर पता लगाना है तो कोण को माप भी सकते हैं। तो यानी कि जैसे हम रेखा नापते थे कि कौन सी रेखा बड़ी है कौन सी रेखा छोटी है, स्केल से नाप सकते हैं, ऐसे ही एक चीज हमारे पास होती है जिससे हम कोण नाप सकते हैं। कोण को नापने के लिए आपके ज्योमेट्री बॉक्स में प्रोट्रैक्टर होता है, ऐसा दिखने वाला जो आपके ज्योमेट्री बॉक्स में मिल जाएगा आपको, उसको प्रोट्रैक्टर कहते हैं। जैसे रेखाएँ हम सेंटीमीटर या मीटर की इकाई से नापते हैं, ऐसे ही कोण को हम डिग्री की इकाई से नापते हैं। डिग्री को दिखाने के लिए यहाँ ऐसे लिखा जाता है, जैसे ये रहा 90 डिग्री। राइट एंगल जो होता है, यानी कि एल शेप का जो कोण हमने देखा था, जो कोण बनता है, ये जो समकोण बना है ये हमारा 90 डिग्री का समकोण है, यानी कि इसकी जो हमने माप लिया है वो हमारा 90 डिग्री आया है, 90, और ये डिग्री का निशान ऐसे लगाना है। ये 90 डिग्री हमने कहाँ से देखा, आप देख सकते हैं यहाँ पे 0 लिखा है, यहाँ 10 लिखा है, 20 लिखा है, 30 लिखा है, ऐसे ही हमारा 180 तक लिखा हुआ है नीचे की तरफ। साथ ही साथ ऊपर की तरफ भी यहाँ 180 लिखा है, 170 लिखा है और यहाँ 0 से शुरू हुआ है। यानी कि अगर आप इधर से नाप रहे हैं तो आपको कौन सा देखना है, नीचे वाला देखना है। अगर आप इसको 0 मान के चल रहे हैं यानी कि इधर से नाप रहे हैं तो फिर आपको ऊपर वाली नंबर देखने हैं। यानी कि अगर आपको अभी देखते हैं, जैसे हम, हम देख सकते हैं समकोण का माप 90 डिग्री होता है, बिल्कुल हमें दिखाई दे रहा है यहाँ पे 90 है, चाहे इधर से चलो चाहे इधर से चलो, 90 डिग्री कोण हमें यहाँ मिल गया है, समकोण का माप 90 डिग्री। यानी कि एक रेखा हमारी 0 डिग्री पर आनी चाहिए और दूसरी रेखा जहां पे भी जाती है, मान लीजिए दूसरी रेखा ऐसे आ रही थी, तो ये हमारा कितना डिग्री बन जाता? चालीस, पचास और साठ, ये पचास डिग्री बन जाता फिर हमारा पचास डिग्री। तो ऐसे ही हम प्रोटेक्टर का इस्तेमाल करके कोण माप सकते हैं डिग्री में। ज़ीरो ज़ीरो डिग्री से नब्बे डिग्री तक के सभी कोण, हमें पता है ज़ीरो डिग्री यहाँ पर है, यहाँ पर ज़ीरो डिग्री है और नब्बे डिग्री तक के सभी कोण, यानी कि ये जितने भी कोण यहाँ बनेंगे ये सभी कोण सम कोण से कम कोण है। सम कोण से कम कोण वाले कोण को हम क्या कहते हैं? न्यून कोण कहते हैं। तो ज़ीरो डिग्री से नब्बे डिग्री वाले जितने भी कोण हुए वो सारे क्या कहलाएँगे? न्यून कोण कहलाएँगे। यानी कि अगर लिखा हुआ है सिक्सटी फाइव डिग्री यानी पैंसठ डिग्री, तो ये न्यून कोण माना जाएगा। नवासी डिग्री भी न्यून कोण माना जाएगा। नब्बे डिग्री कौन सा कोण है? समकोण है। और नब्बे से बड़ा इक्यावन इक्यानवे डिग्री और या उससे ज्यादा, तो ये कौन से कोण हो जाएँगे? अधिक कोण हो जाएँगे, समकोण से ज्यादा अधिक कोण। तो जैसे भी कोण हो गए सौ डिग्री कोण, एक सौ पैंतीस डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री, ये सारे नब्बे डिग्री से बड़े कोण हैं। नब्बे डिग्री से बड़े कोण को हम अधिक कोण कहते हैं। मान लीजिए एक लाल रंग की रेखा है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, और मान लीजिए इस रेखा ने यहाँ कोण बनाया है इतना। तो अगर हम ये कोण पता लगाएँ तो हमारे ये कोण की हम क्या मान लिखेंगे इस कोण का, चलिए देखते हैं। यहाँ से अगर हमने नापा है तो ज़ीरो डिग्री हम यहाँ से देखेंगे। अगर नीले वाली रेखा को देखें अगर हम, तो ज़ीरो डिग्री से चलते चलते अगर हम उस रेखा की तरफ जाएँ तो हम नब्बे डिग्री पर पहुँच जाएँगे। ऐसे ही अगर हम लाल वाली रेखा का कोण नापें, यानी कि ये वाला कोण अगर हम नापें, तो चलिए इधर से शुरू करते हैं, क्योंकि रेखा इधर से घूम के उस तरफ जा रही है, तो हम इधर वाले ज़ीरो से शुरू करेंगे। इधर वाले ज़ीरो से शुरू करेंगे, यानी कि ऊपर वाले नंबर देखेंगे अगर हम, तो ऊपर वाले नंबर हम देखेंगे कब तक, जब इस पे पहुँच जाए। तो ये 140 है, ये 50 है, 150, तो यानी कि ये कोण कितने डिग्री का हुआ, ये हो गया हमारा 150 डिग्री का। और ऐसे ही अगर हम ये वाला कोण नापें, ये वाला कोण नापें, तो इधर से इधर तक जाएँगे, तो इधर वाले ज़ीरो से देखें अगर हम ज़ीरो से देखेंगे, और ये वाली लाइन कहाँ जा रही है, 60 और 70 के बीच में आ रही है, तो ये हो गया हमारा पैंसठ डिग्री का कोण। तो ऐसे ही हम कोण नाप सकते हैं। अगर हम इस कोण को नापेंगे तो इस कोण को नापना शुरू करेंगे हम इधर से, इधर से ज़ीरो डिग्री ये रहा, तो अब हम नीचे वाले नंबर्स को देखेंगे। नीचे वाले नंबर्स को देखते देखते हम यहाँ से शुरू करेंगे और इस रेखा तक हमें पहुँचना है। नीचे वाला नंबर देखिए यहाँ पे 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110 और 120। 120 और 110 के बीच वाला नंबर कौन सा हुआ हमारा, 115 डिग्री। तो हमारा इसकी इस कोण का माप कितना हो जाएगा? 115 डिग्री। तो ऐसे ही आपको सारे कोण नापने हैं। अगर आपके पास प्रोटेक्टर नहीं है या कोण डिग्री घड़ी नहीं है तो आप बना सकते हैं कोण डिग्री घड़ी, खुद ही बना सकते हैं। एक कागज़ आपको लेना है, उसमें से आपको गोला काट के उसको आधे में मोड़ के, फिर से दोबारा आधे में मोड़ के और फिर से दोबारा आधे में मोड़ के आपको ये इतने हिस्से बना लेने हैं। और हर हिस्से पर आप रेखाएं बना सकते हैं, अपने पेन से भी बना सकते हैं। और एक तरफ आप एरो लगा देंगे, ये एरो आपको ज़ीरो डिग्री बताएगा। आप कहीं पर भी आप अपना एरो लगा सकते हैं, आप इस तरफ भी लगा सकते हैं। फिर कागज़ को घुमा देंगे तो ज़ीरो डिग्री आपको यहाँ बन जाएगा। इसके हिसाब से आप दूसरे रंग का तीर लगा सकते हैं जो कि आपको नब्बे डिग्री की वैल्यू देगा। और इसके साथ साथ आप अपनी रेखाएं बना सकते हैं और ऐसे डिग्री अंकित कर सकते हैं उस पर, जैसे ज़ीरो डिग्री, पैंतालीस डिग्री, नब्बे डिग्री, एक सौ पैंतीस डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री, यहाँ तक आप एक सौ अस्सी डिग्री तक लिख सकते हैं ज़ीरो से लेके। अब आपको अपनी कॉपी में कुछ भी कोण बनाने हैं, आप अपने मर्जी से कोण बनाइए, कोई भी रेखा खींचिए, कोई दूसरी रेखा खींचिए और देखिए, नापिए। फिर से कोई दूसरी रेखा खींच सकते हैं और उसका कोण नापिए। ऐसे ही आप कोण बनाकर अपने अपने कोण पता लगा सकते हैं। और ये बताना है कि क्या वो ज़ीरो डिग्री और पैंतालीस डिग्री के बीच में है, या पैंतालीस डिग्री से नब्बे डिग्री के बीच में है, या फिर नब्बे से एक सौ पैंतीस के बीच में है, या एक सौ पैंतीस से एक सौ अस्सी के बीच में है। तो आपको क्या करना है, अगर आपके पास ज्योमेट्री बॉक्स में प्रोटेक्टर है तो आप प्रोटेक्टर का इस्तेमाल करके आप कई सारे कोण खुद बनाएंगे अपनी कॉपी में और उन कोणों को मापना है आपको प्रोटेक्टर की मदद से। अगर आपके पास प्रोटेक्टर नहीं है तो आप अपनी यहाँ पर कोण घड़ी बना सकते हैं इस तरीके से।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कुछ डाउट्स अभी भी बाकी हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।